Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी बीएससी सेमेस्टर वन से जुड़े जितने भी आपके डाउट्स हैं, उसका सिलेबस, उसके important question, previous year question किस तरीके से लिखें कि अच्छा मार्क्स आएगा, और मतलब जितना भी डिटेल्स है मैं आपको हर एक चीज़ में आपको इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको जितने भी चीज़ें आपको सब डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। फिर भी अगर कोई डाउट आपको बचते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं, जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो आपका टोटल मार्क्स 75 मार्क्स का होता है। पहला तो आपका इंटरनल एग्ज़ाम होता है जो कॉलेज में होता है, 15 मार्क्स का, तीन क्वेश्चन आपको लिखना होता है, हर एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होता है, ये आपका कॉलेज में होता है। लेकिन जो एक्सटर्नल एग्ज़ाम होता है वो सेंटर में होता है और उसमें क्या होता है, वो टोटल इसमें सिक्सटी मार्क्स का क्वेश्चन आपका आता है। सिक्सटी में आपका ट्वेंटी थ्री मार्क्स आपका पासिंग मार्क्स होता है, है ना। और इसमें क्वेश्चन कैसा होता है, तो इसमें जो सिक्सटी मार्क्स का क्वेश्चन, सिक्सटी मार्क्स का एग्जाम में आपका क्वेश्चन पैटर्न क्या होगा, तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन जो होगा वो आपका एमसीक्यू होगा। बारह वो एमसीक्यू आपको रहेगा, टोटल बारह क्वेश्चन आपका एमसीक्यू रहेगा, हर एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का होगा। और क्वेश्चन नंबर टू में आपका शॉर्ट नोट होगा। शॉर्ट नोट में आपको सात ऑप्शन दिए हुए जाएंगे और सात ऑप्शन में बस आपको तीन लिखना है। इस वीडियो में आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी मैं दिखाऊंगी कि क्वेश्चन किस तरीके से रहता है और आपको किस तरीके से लिखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री से नाइन जो होगा वो आपका लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री से नाइन आपको इतना ऑप्शन में आपको बस तीन ही क्वेश्चन लिखना है, हर एक क्वेश्चन आपका बारह मार्क्स का होगा। क्वेश्चन नंबर वन आपको स, अगर एग्जाम में आपको अगर सबसे अच्छा मार्क्स लाना है तो सबसे अच्छा तरीका है क्वेश्चन नंबर वन को आप हमेशा बाद में देखिएगा। जैसे होता ना कि जैसे आपको कॉपी मिलता है, आपको भरने में कम से कम आधा घंटा का टाइम लगता है। जो ओ एम आर सीट जो आपको मिलेगा उसमें हमको हर एक चीज़ भरने में कम से कम आपको बीस से तीस मिनट लग जाएगा आपको भरने में। उसके बाद जो पेज पलटिएगा, जैसे होता है ना कि फर्स्ट पेज जो O M R, O M R sheet रहता है ना, उसके बाद जो पेज रहता है उस पर कुछ मत लिखिएगा। उसके बाद जो एकदम फ्रंट पेज रहता है उस पर कुछ मत लिखिएगा, पेज पलटिएगा, पेज पलटने के बाद उस पेज को छोड़ दीजिएगा, उसके बाद वाला पेज से आप क्वेश्चन आंसर लिखना स्टार्ट कीजिएगा। क्योंकि जो ओ एम आर सीट होता है ना वो कट के वो अलग हो जाता है। जब मतलब होता है ना एग्जाम में जो कॉपी चेक करता है उसके बाद जब कॉपी जाता है ना तो ओ एम आर सीट कुछ नहीं रहता है, बस ऊपर का कॉर्नर में एक जैसे आपका समझ लीजिए ये आपका कॉपी हो गया, कॉपी के इस कॉर्नर में यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे डेट और सब्जेक्ट लिखा हुआ रहेगा। सबसे कॉर्नर में देखिएगा फर्स्ट पेज में ओ एम आर सीट रहेगा, यहाँ पे एक कॉर्नर में एक डेट लिखा हुआ रहेगा और आपका पेपर नाम लिखना होगा, वहाँ पे आप लिख लीजिएगा। इस जगह पे क्या होगा, ये सब जगह में आपका रोल नंबर, नाम, सेंटर जितना भी है सब ओ एम आर में रहेगा। मतलब होता है ना आपको डार्क करना है ब्लैक पेन से। और यहाँ पे एक एक मतलब होता है ना कि क्या होगा, यहाँ पे एक डॉट डॉट करके कैंची का मतलब होता है ना कि एक कट का निशान होगा, वो वहाँ से टोटली कट जाता है। तो उसके बाद जब आप पेज पलटिएगा तो उस पेज में आप कुछ मत लिखिएगा, टोटल ब्लैंक छोड़िएगा। उसके बाद पेज पलटिएगा, एक जो लेफ्ट साइड का पेज वो छोड़ दीजिएगा, लेफ्ट साइड आप क्वेश्चन नंबर वन के लिए छोड़ दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन आप लास्ट के दस मिनट में आप बनाइएगा। तो उसके बाद आपका पेज जो स्टार्टिंग होगा उस पेज से स्टार्टिंग कीजिएगा कोई लॉन्ग क्वेश्चन। हमेशा सबसे पहले आप लॉन्ग क्वेश्चन बनाइएगा। लॉन्ग क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन पहले आप लिख लीजिए, उसके बाद आप शॉर्ट क्वेश्चन लिखिए, उसके बाद आप क्वेश्चन नंबर वन को देखिएगा। ये आपका सबसे अच्छा एग्जाम में मार्क्स लाने का टिप्स है, क्योंकि टाइम मैनेजमेंट का प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जूलॉजी ऑनर्स, जित कोई भी ऑनर्स में टाइम मैनेजमेंट का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। कोशिश कीजिएगा कि एक लॉन्ग क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आप, एक लॉन्ग क्वेश्चन आप थर्टी मिनट्स में बनाइएगा, थर्टी से फोर्टी मिनट्स में, उससे ज़्यादा एक वॉच ज़रूर लेके जाइएगा। और आपको हर एक क्वेश्चन आपको बहुत ही सुंदर हैंड राइटिंग से लिखना है। इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि किस तरीके से आप लिखिएगा। यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर, सबसे पहले आपको लॉन्ग क्वेश्चन बनाना है, उसके बाद आपको शॉर्ट नोट बनाना है, उसके बाद एमसीक्यू बनाइएगा। क्योंकि क्या होता है ना कि सबसे पहले अगर हम लोग एमसीक्यू बनाएंगे, उसके बाद शॉर्ट नोट बनाएंगे, तो क्या होगा कि आपका लॉन्ग क्वेश्चन छूटने का चांस बहुत ज़्यादा रहता है, बहुत ज़्यादा। इसलिए आप सबसे पहले लॉन्ग क्वेश्चन बनाइएगा, उसके बाद शॉर्ट बनाइएगा, उसके बाद एमसीक्यू बनाइएगा। उसके बाद आपका सिलेबस। आप लोगों को सिलेबस देख के लगता होगा कि कितना ज़्यादा पढ़ना है, लेकिन सिलेबस सबसे अच्छा क्या है कि प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन आ गया है उस क्वेश्चन को छोड़ के आप कोई भी पांच टॉपिक पढ़ लीजिए, आपका वो एग्जाम में आ जाएगा। क्योंकि टोटल आपको नौ ऑप्शन दिया रहता है, नाइन ऑप्शन में आपको बस तीन ही लिखना है। कि इतना ऑप्शन में आपको तीन लिखना, कोई भी पांच पढ़ के जाइए आराम से मिल जाएगा। मैं आपको लॉन्ग को, मैं मतलब मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बता दूंगी कि कौन सा क्वेश्चन आएगा, बस आप वही पढ़ के जाइएगा, आपका एग्जाम में क्वेश्चन सब आ जाएगा। और मेरे इस चैनल में आपको नोट्स भी मिल जाएंगे, प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, आपको वो नोट्स भी मिल जाएंगे। तो बाइनोमियल और ट्राइनोमियल ये सब जितना भी है सब शॉर्ट नोट है। ये टू पॉइंट वन में प्रोटोजोआ, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, बस ये सब होता क्या है इसका बस कैरेक्टर याद रखिएगा, जनरल कैरेक्टर है ना, और कुछ नहीं करना है। प्रोटोजोआ मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दी, ये आपका सिलेबस आपका बीएससी सेमेस्टर वन का जूलॉजी का ये आपका पहला पेपर है। इतना सब में जितना भी टॉपिक है सबका बस बेसिक्स याद रखिएगा कि होता क्या है। उसका एक होता है ना कंटेंट याद रखिएगा कि किस टॉपिक में कौन सा कंटेंट आता है, बस उसका जनरल कैरेक्टर ही लिख दीजिएगा, क्योंकि आपको शॉर्ट नोट में बस चार से पाँच लाइन उतना लिखिए। जब टाइम बचता है तो ज़्यादा लिखिएगा, लेकिन टाइम अगर नहीं हो तो चार से पाँच लिखिए, चार मार्क्स में आपको तीन मार्क्स भी मिल जाएगा। अगर आप फिगर ड्रॉ करते हैं और चार लाइन लिखते हैं और फिगर ड्रॉ करते हैं तो आपको चार में तीन मार्क्स एकदम मिलेगा। और अगर आप होता है ना कि ज़्यादातर चार में चार मार्क्स नहीं दिया जाता है, कितना भी अच्छा से लिखिए।
ये आपका पेपर टू हो गया। इकोलॉजी, इसमें भी मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिख दी हूँ क्या क्या आपको पढ़ना है और क्या आपको छोड़ना है। टोटल आपका ये आपका सिलेबस है पेपर टू का। ये भी आपका सिक्सटी मार्क्स का एक्सटर्नल एग्जाम होगा। नेचुरल सिलेक्शन, नेचुरल रिसोर्सेज तक आपका टॉपिक है। इतना टॉपिक में आपको इतना कुछ नहीं पढ़ना है, बस सिलेक्टेड आपको पांच टॉपिक पढ़ना है, ये सब छोड़ दीजिएगा बिल्कुल। मतलब होता है ना कि एकदम कॉन्फिडेंस से जाएगा कि जो पढ़े हैं वही आएगा। कभी कभार होता है कि हम लोग कन्फ्यूजन में जाते हैं कि जो हम पढ़ के जा रहे हैं अगर वो नहीं आएगा तो क्या करें, बस ये डाउट आप कभी मत रखिएगा, क्योंकि आप पांच क्वेश्चन पढ़ के जाएगा, गारंटी है कि आपका दो क्वेश्चन मिल जाएगा अगर एक क्वेश्चन ना मिले तो। सबसे अच्छा टिप्स है कि आप जो पढ़ के गए हैं आप वही लिख दीजिए। अगर क्वेश्चन पेपर नहीं, अगर क्वेश्चन पेपर में वो क्वेश्चन नहीं भी है तो जिस तरीके से मैं आंसर मतलब मैं बताई मतलब बताऊंगी कि कैसे आंसर लिखना है, बस वो टॉपिक आप लिख दीजिएगा, उसमें भी आपको मार्क्स मिल जाएगा। मेरा M S C B M मतलब तो बी बी एम सी से कंप्लीट है, तो मैं आपको बता सकती हूँ कि आप कैसे क्या कीजिएगा तो आपको मार्क्स बहुत अच्छा होगा। पेपर वन में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे पहले लॉन्ग क्वेश्चन में आपको लोकोमोशन इन प्रोटोजोआ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रिप्रोडक्शन इन प्रोटोजोआ, ये दोनों आपको पढ़ना है। न्यूट्रिशन इन प्रोटोजोआ अगले साल आ चुका है। रिप्रोडक्शन इन पॉरीफेरा भी आपको पढ़ लीजिएगा। स्ट्रक्चर, लाइफ साइकिल एंड मेटाजेनेसिस ओबेलिया पढ़ लीजिएगा। कोरल एंड कोरल रीफ्स, ये पांच टॉपिक आप बस पेपर वन में पढ़ के जाइएगा। थर्टी सिक्स मार्क्स का आपका ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोरल और कोरल रीफ अगले साल आ चुका है, लेकिन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक से आ भी सकता है, इसीलिए। और शॉर्ट नोट में क्या कीजिएगा, शॉर्ट नोट में बस ये टॉपिक स्पेसिस और species concept, binomial and trinomial, और यूनिट थ्री में जितना भी प्रोटोजोआ पॉरीफेरा जितना भी आ रहा है उसका बस जनरल कैरेक्टर पढ़ लीजिएगा, आपका मीड शॉर्ट नोट्स भी हो जाएगा। और अगर फिर भी होता है ना शॉर्ट नोट के लिए सबसे अच्छा है कि जो प्रीवियस में क्वेश्चन आया है उसको भी अगर आप पढ़िएगा ना तो हो जाएगा। मैं प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन मैं दिखा दे रही हूँ। और पेपर टू में आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लॉन्ग में ये आएगा, लॉन्ग में बस यही पांच टॉपिक आप पढ़ के जाइएगा। Definition, component, types of ecosystem, ये discuss pond as an ecosystem, ये जो discuss pond as an ecosystem ये क्वेश्चन आपका अलग से बारह मार्क्स में पूछा जाता है, इसीलिए मैंने question number two discuss pond as an ecosystem मैंने बोला है, है ना। उसके बाद है carbon and nitrogen cycle. Carbon और नाइट्रोजन साइकिल दोनों अगर नहीं आया, अगर मतलब लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आया तो ये शॉर्ट में आपको पूछ देता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पांच टॉपिक बस ये पढ़ के जाइएगा, आपका आ जाएगा। शॉर्ट नोट में आपको बस इतना पढ़ना है, food chain, food web, phosphorus cycle, sulphur cycle और इकोलॉजिकल पिरामिड में जितना भी टॉपिक है सिलेबस देख लीजिएगा कि इकोलॉजिकल पिरामिड में क्या क्या पढ़ना है, बस वो सब कंटेंट हिसाब से बस डिफिनेशन उतना पढ़ के रहेगा, एटलीस्ट नॉलेज कि होता क्या है, बस उतना आप पढ़ के रहिएगा। मैंने विद्या देखा, उसमें कुछ नहीं है, बस यही सब है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख के मतलब इम्पोर्टेंट बता दिया गया है, लेकिन मैं इतना बोलूँगी कि उसका नोट्स हमको उतना सही नहीं लगा, मतलब जैसा आपको लिखना चाहिए, जिस तरीके से एग्जाम में अच्छे मार्क्स के लिए लिखना चाहिए उस तरह का उस तरह का लगा नहीं। तो मेरा नोट्स देखिएगा, जिस तरीके से जिस मतलब जिस कॉन्सेप्ट के साथ जिस मतलब जैसे मैं लिखती हूँ बस उसी तरह आप एग्जाम में लिखिएगा।
आपको किस तरीके से लिखना है? सबसे पहले जब आपको कॉपी लेगा तो आप राइट साइड से फर्स्ट को फर्स्ट पेज तो आपको फ्रंट वाला छोड़ना है। उसके बाद लेफ्ट लेफ्ट क्वेश्चन आपको लेफ्ट पेज आपको क्या लेफ्ट साइड आप क्या कीजिएगा क्वेश्चन वन के लिए आप छोड़ दीजिएगा। कोई उसके बाद राइट साइड में क्या कीजिएगा स्टार्टिंग कीजिएगा लॉन्ग क्वेश्चन से। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री जो भी आपका क्वेश्चन नंबर थ्री होगा, जो टॉपिक आपको आंसर लिखना है वो टॉपिक आप लिख दीजिएगा। लोकोमोशन इन प्रोटोजोआ डार्क कीजिएगा, लोकोमोशन इन प्रोटोजोआ को बोल्ड लेटर में लिखिएगा बहुत ही सुंदर से। उसके बाद इंट्रोडक्शन लिखिएगा, ब्लू और बैक ब्लैक पेन का यूज कीजिएगा। फिगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फिगर आपको बनाना ही होगा। जूलॉजी ऑनर्स में फिगर बहुत ज़रूरी है। कलर पेन से फिगर बनाइएगा, जैसे पिंक पेन से, रेड पेन का यूज मत कीजिएगा, पिंक कलर का पेन से फिगर बनाइएगा। उसके बाद बहुत ही मतलब पॉइंट वाइज आंसर लिखिएगा। पॉइंट वाइज आंसर लिखने से पेजेस भी ज़्यादा जाता है लॉन्ग क्वेश्चन में, मतलब होता है ना कि लॉन्ग क्वेश्चन में एटलीस्ट पाँच से छः पेज आपको आंसर लिखना है, तो पॉइंट वाइज लिखिएगा, बहुत ही ईजी तरीके से हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आपका क्वेश्चन नंबर थ्री खत्म हो तो एक दो लाइन का एक होता है ना ब्लैक पेन से ड्रॉ कर दीजिएगा कि हाँ ये क्वेश्चन खत्म हो गया, तो तीसरा क्वेश्चन चौथा क्वेश्चन मेरे स्टार्ट हो रहा है। ऐसे आपको कॉपी में इस तरह का इस तरीके से आपको लिखना है। इस तरीके से लिखने से टीचर पे इम्प्रेशन बहुत अच्छा बैठता है। उसके बाद है previous year question. Previous year question यहाँ पे 2019 का दिख रहा है क्योंकि कोरोना की वजह से 2020 में एग्जाम हुआ नहीं था। जूलॉजी ऑनर्स का एग्जाम 2019 में हुआ था, 2020 में एग्जाम हुआ नहीं था क्योंकि उस टाइम कोरोना आ गया था, तो इस वजह से उन लोग को प्रमोट किया गया था। और आप लोग का सेशन है 2021 से 2024, मतलब 2021 का एग्जाम आप लोग को देना है। सेशन लेट चल रहा है इसलिए आप लोग सोच रहे हैं कि नहीं प्रीवियस का क्वेश्चन नहीं मिला। प्री, आपके प्रीवियस के मतलब इस अगले साल एग्जाम हुआ नहीं है, उसके अगले साल एग्जाम हुआ है, तो उसी का क्वेश्चन पेपर है ये। तीन घंटा का आपका एग्जाम है, टोटल सिक्सटी मार्क्स का आपका एग्जाम होगा। क्वेश्चन नंबर वन कंपलसरी होगा, आपको क्वेश्चन नंबर वन आपको बनाना ही है, वो आपका बारह मार्क्स का होगा। ये हर एक क्वेश्चन आपका एक मार्क्स का एमसीक्यू क्वेश्चन रहेगा। जैसे canal system is found in, canal system किसमें पाया जाता है तो पॉरीफेरा में पाया जाता है, है ना। उस तरह का आपका आंसर होगा, तो वो आंसर आप कर दीजिएगा कि वन का थ्री, बस वन का टू, वन का थ्री, उस तरह का लिख दीजिएगा तो आपको यहाँ मार्क्स मिल जाएगा। इसलिए इसीलिए मैं बोली कि सबसे लास्ट में आप एमसीक्यू बनाइएगा। आपको क्वेश्चन शायद ठीक से दिख नहीं रहा होगा क्योंकि मैंने खुद स्क्रीनशॉट किया है, तो इस वजह से डाटा का प्रॉब्लम हो गया था, इसलिए क्लियर दिख नहीं रहा है। सेकंड क्वेश्चन है मेटाजेनेसिस अकर इन, मेटाजेनेसिस किस में पाया जाता है? True coelom appear in which of the first larval stage of crustacea, crustacea का फर्स्ट लार्वल स्टेज कौन सा है? टॉर्शन अकर इन, टॉर्शन किस में पाया जाता है? Binomial binomial nomenclature was proposed by, किसने बाइनोमियल नोमेनक्लेचर को प्रपोज किया था? उसके बाद शॉर्ट नोट में आपको पूछा गया, शॉर्ट नोट में आपका ए से जी तक आपका ऑप्शन दिया गया है। टोटल आपको तीन क्वेश्चन लिखना है। पहला है सोल जेल थ्योरी क्या होता है, सेकंड साइक्नट कैनाल सिस्टम क्या होता है, third medusa, fourth flame cells, E फिफ्थ में आपका नेफ्रीडिया, सिक्स्थ में कोरल रीफ और सबसे लास्ट है आपका स्टोन कैनाल क्या होता है। इसमें आपको बस चार या पाँच लाइन लिखिएगा, हो जाएगा। आपको फिगर ड्रॉ करना होगा, अगर आप कम लाइन लिखिएगा तो फिगर ड्रॉ कर दीजिएगा, आपको मार्क्स मिल जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है define nutrition, discuss various type of nutrition in protozoa. Nutrition आपका आ चुका है तो एट्टी परसेंट चांस है कि न्यूट्रिशन आपका नहीं पूछेगा इस साल। रिप्रोडक्शन और लोकोमोशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपका आ, आने का हंड्रेड परसेंट चांस है। दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपको पूछेगा ही, क्या पता दोनों पूछते। फोर्थ क्वेश्चन है आपका canal system, describe various type of canal system in Porifera. Fifth है आपका explain the polymorphism of Ctenophora. Six है, फिफ्थ आपका पॉलीमॉर्फिज्म है। सिक्स्थ आपका describe the types of coral reef, its formation and its distribution. Seventh है explain coelomoduct and nephridia, describe nephridial system of earthworm. Eight describe the larval form of crustacea with example and its role in evolution. जितना भी टॉपिक है सब में फिगर जरूर इंक्लूड कीजिएगा, फिगर बहुत ही इंपॉर्टेंट है लॉन्ग क्वेश्चन के लिए। Describe the torsion and Gastropoda, we give the importance of torsion. ये आपका पेपर वन का एग्जाम, पेपर वन का आपका ये क्वेश्चन पेपर हुआ। उसके बाद है पेपर टू का क्वेश्चन पेपर। ये 2019 में बोला ना कि मैंने बोली ना कि 2020 में एग्जाम हुआ नहीं था, तो टू थाउजेंड नाइनटीन का ये क्वेश्चन है। सेम वही क्वेश्चन पैटर्न है। क्वेश्चन नंबर वन आपका बारह मार्क्स का होगा, बारह एम सी क्यू रहेगा। Be the source of energy in ecosystem, nitrates और ऑक्साइड नाइट्रेट्स बाय, इसमें तो आपको क्लियर दिख रहा होगा इस पेज में। क्वेश्चन नंबर टू आपका शॉर्ट नोट, इसमें आपको इतना सारा ऑप्शन आपका दिया रहेगा। इसमें से आपको आप यहाँ पे आप क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा कि राइट शॉर्ट नोट्स एनी फोर है या एनी थ्री है। अगर आपको फोर लिखने बोलेगा तो आपको फोर लिखना है और थ्री लिखने बोलेगा तो आपको थ्री लिखना है। क्वेश्चन नंबर टू, अगर बाय चांस आपको क्वेश्चन नंबर टू ना आए तो एक का तो कीजिए इधर लॉन्ग क्वेश्चन में आप चार क्वेश्चन लिख दीजिएगा, लेकिन टोटल आप क्वेश्चन नंबर वन मिला के आपको टोटल पाँच क्वेश्चन आपको लिखना है। उसके बाद question number three, four, five, six, seven, eight, ये सब जितना क्वेश्चन है ये सब में बस आपको तीन ही क्वेश्चन लिखना है। अगर आप टू नहीं लिखिएगा तो चार क्वेश्चन आपको ये इतना में आपको बनाना होगा। टोटल आपको दस ऑप्शन में आपको तीन क्वेश्चन आपको बनाना है। ये आपका पेपर टू का क्वेश्चन होगा। आई होप आपको ये वीडियो टोटल आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट बचता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको हर एक चीज़ बता दूँगी फिर से।